जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी, मैकार्डी कैप्सूल सीनियर एक कॉम्बिनेशन दवा है, जिसका इस्तेमाल अपच के लक्षणों जैसे हार्ट बन, पेट में दर्द या जलन जैसे लक्षणों में राहत देकर गेस्ट्रोइसोफेगल रिफलक् और पेप्टिकल सडेजीज का इलाज करने के लिए किया जाता है, यह एसिट को भी बैसर करता है, और पेट की परेशानी को कम करने के लिए, गैस को आसानी पास होने में मदद करता है, मैकार्डी कैप्सूल सीनियर को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार बिना भोजन के लिया जाता है डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है अपनी हिल्थके टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्यूंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं सबसे सामाने साइड इफेक्ट डायरिया दस पेट में दर्द, मुह में सूखापन, सिर्ध दर्द, पेट फूलना, गैस बनना और कमजोरी हैं। इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इन में से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा से आपको चक्कर या नीन्द आ सकती है। इसलिए जब तक आप यह नजान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है। तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें मानसिक फोकस की आवश्यक्ता होती है। या स्तनपान करवा रही हैं। तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।